फ्रेंड्स, क्या हमें bike और scooter को diesel wash करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? diesel से bike और scooter को धोने से क्या फ़ायदा होता है, क्या-क्या नुकसान हो जाता है, कब हमें अपनी गाड़ियों को diesel wash करना चाहिए, कब बिल्कुल नहीं करना चाहिए, और वो कौन से ऐसे पार्ट्स हैं जहां पे diesel से नहीं धोना चाहिए और वो कौन से ऐसे पार्ट्स हैं जहां पे हम diesel से धो सकते हैं, इसी के बारे में आपको आगे इस वीडियो में बिल्कुल डिटेल में बताने वाला हूं। अब देखो, आप में से बहुत से लोगों का सवाल आया क्योंकि रिसेंटली मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जहां पर मैंने आपको kerosene, diesel, chain cleaning spray, W T forty इन सबसे चेन को क्लीन करके दिखाया था और आपको बताया था कि कौन सबसे बेहतर तरीके से चेन को क्लीन करता है और किससे हमें चेन को क्लीन करना चाहिए, किससे नहीं करना चाहिए। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही घर में जिन प्रोडक्ट्स के हेल्प से मैं अपनी गाड़ियों को धोता हूं उनका भी बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा, तो वहां पर जाकर उसे परचेस कर सकते हो। अब फ्रेंड्स देखो, जो diesel होता है वो पानी से अगर आप अपनी गाड़ी को धोते हैं या डिटर्जेंट से धोते हो, शैम्पू से धोते हो, इन तीनों को मुकाबले diesel बेहतर डी ग्रीसर होता है। और सिचुएशन कुछ इस तरह के, कई बार क्या होता है कि हमारी गाड़ियों में, bike या scooter में जो अंडरनीथ पोजीशन होता है, जो डाउन पोजीशन, नीचे का पोजीशन होता है, वहां पे कई बार जो ऑयल होता है, जो ग्रीस होता है, वो वहां पे जमा होता है, उनके धब्बे बने होते हैं, उनके स्टेन ऑयल और ग्रीस के होते हैं। साथ ही बहुत ही कॉमन है कि गाड़ियों में कीचड़ कादो वगैरह जमा हो जाना, ये बहुत नॉर्मल बात है। अब इस बात में पूरी सच्चाई है कि आज के टाइम पे जो High Pressure Washer Machine होते हैं, इनके हेल्प से हम बहुत आसानी से जो कीचड़ वगैरह को, बहुत हद तक ऑयल को, ग्रीस को भी हटा पाते हैं जस्ट पानी के प्रेशर से। लेकिन इस बात में भी पूरी सच्चाई है कि बहुत सारे ऐसे धब्बे वगैरह होते हैं या बहुत सारे हमारे गाड़ियों के ऐसे पार्ट्स में जाके वो गंदगी वगैरह जो ऑयल ग्रीस है वो जमा हो जाता है, जो कि आसानी से पानी से, डिटर्जेंट से या शैम्पू से नहीं निकल पाता, और यहीं पे जो diesel wash है वो काम में आ जाता है। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि आज के टाइम पे मैक्सिमम लोगों को ये पता ही नहीं है कि diesel wash करने का सही तरीका क्या है। अक्सर ये देखा जाता है कि जब diesel wash किया जाता है गाड़ियों को तो मैक्सिमम लोग गलती ये करते हैं कि diesel को ऑल ओवर गाड़ी, bike या scooter का सभी पोर्शन में, अपर बॉडी में, लोअर बॉडी में, सभी जगह पे diesel को स्प्रे कर देते हैं और उसके बाद उसे वॉश करते हैं, क्लीन करते हैं, साफ वगैरह करते हैं। ये बहुत बड़ी गलती है। हालांकि diesel बेहतर डी ग्रीसर तो होता है, लेकिन जो diesel का केमिकल कॉम्पोजिशन होता है उसके हिसाब से ये हो जाता है कि अगर आप diesel को अपनी गाड़ी के फुल बॉडी में स्प्रे कर देते हो तो बॉडी के जो मेन पेंटेड पार्ट्स है, चाहे मेटल पार्ट हो, चाहे फाइबर पार्ट हो, चाहे प्लास्टिक पार्ट हो, इनका जो पेंट है वो फेड होने लगता है diesel के वजह से। diesel के वजह से जो पेंट है वो खराब हो जाता है, जो पेंट का ग्लॉसीनेस, जो चमक है वो भी हट जाता है। तो खास ग्लॉसी फिनिश वाले जो बाइक्स होते हैं या scooter होते हैं वहां पे ज़्यादा नुकसान करता है। साथ ही बहुत सारे जो ड्राई रबर वाले पार्ट्स होते हैं वहां पे भी अगर आप diesel को स्प्रे करते हो diesel wash करने समय, तो वो भी उन पार्ट्स को भी डैमेज कर देता है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ मैं आपको बताना चाहूँगा कि इन शॉर्ट बात यह है कि diesel wash आप कर तो सकते हो, लेकिन diesel wash आपको जो अपर बॉडी है गाड़ियों का उनमें नहीं करना चाहिए। जो अंडरनीथ जो लोअर बॉडी है, जैसे कि इंजन के पार्ट्स में अगर बहुत ज़्यादा गंदगी जमा है, ऑयल वगैरह ग्रीस वगैरह जमा है, तो वहाँ पे स्प्रे कर सकते हो। साथ ही अगर आप चेन को क्लीन करना तो diesel चेन को भी क्लीन कर सकते हो। इसके अलावा फुट रेस्ट हो गया, जो स्विंग आर्म हो गया, नीचे का जो पोर्शन है वहाँ पे आप, हालांकि आप डिस्क ब्रेक में मत लगाना क्योंकि वहाँ पे हो सकता है स्लिपरी हो जाए, तो उसे छोड़ के बाकी पोर्शन में, नीचे का पोर्शन में आप diesel को जस्ट स्प्रे करके ब्रश के हेल्प से, कपड़े के हेल्प से क्लीन करते हो तो वो चल जाता है, उसमें प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद आप पानी से, शैम्पू से पूरी बॉडी को नीचे ऊपर सब में धो दो, वो बेहतर होता है। लेकिन अगर आप ऊपर के पोर्शन में diesel wash करते हो, जैसा कि आपने आपको बताया कि पेंट वगैरह का नुकसान देखने को मिलता है। diesel wash को लेकर अक्सर ये भी सुनने को मिलता है कि diesel wash करने से diesel के वजह से जो हमारे क्रोम के मेटल के पार्ट्स है उनमें जंग नहीं लगता है। इस बात में मैं आपको बताना चाहूँगा कि बहुत ही मिनिमल फर्क पड़ता, ना के बराबर फर्क पड़ता diesel को वॉश करने के वजह से। तो ऐसा नहीं कि आप diesel से अगर लगातार वॉश करोगे और आप बाकी चीज़ों का ख्याल नहीं रखोगे तो आपके जो मेटल के क्रोम के पार्ट्स में जंग नहीं लगेगा। उससे बेहतर होगा कि भाई आप जो है वो पॉलिश कर दो। पॉलिश diesel से ज़्यादा बेहतर काम करता है, लेकिन जस्ट diesel wash करने से आपके जो गाड़ी के पार्ट्स है वो रस्ट फ्री नहीं रह सकते, कॉरोजन फ्री नहीं होंगे। आप इस बात का ख्याल रखें। तो एट the end मैं आपको यही राय देना चाहूँगा कि बेस्ट ये होता है कि diesel wash करना भी है तो आप नीचे के पोर्शन में करो, अच्छी तरह से क्लीन कर लो, ऊपर के पोर्शन में नहीं करो। diesel wash करने के बाद जरूर से वाटर से, शैम्पू वगैरह से जो भी आप यूज़ करते हो उससे अच्छी तरह से क्लीनिंग उसके बाद भी करना ज़्यादा जरूरी हो जाता है। तो उम्मीद है कि आज की इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.